हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम class10 के पॉलिटिकल साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है हमारा power sharing, जिसे हम हिंदी में कह सकते हैं शक्ति पृथक्करण, और इस वीडियो में हम इसका पार्ट 1 पढ़ेंगे और इससे हम क्या सीखेंगे कि जो भी कोई डेमोक्रेटिक कंट्री होता है वहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को एडॉप्ट क्यों किया जाता है। It means what is importance of power sharing. So first हम क्या देखेंगे कि power sharing क्या होता है, what is power sharing. तो power sharing समझने के लिए हम ये देखेंगे कि जो भी पावर होता है उसको क्या किया जाए, शेयर किया जाए। मीन्स लोगों के बीच में या ऑर्गन्स के बीच में उस पावर को क्या किया जाए, शेयर किया जाए। सपोज that आप लोग हैं, जो भी पावर है, सपोज that अगर किसी एक इंडिविजुअल के पास उस पावर को हम क्या करें, <coughs> दिया जाए, और क्या हो सकता है कि उस पावर का वो क्या कर सकते हैं, मिसयूज कर सकते हैं। एक पॉइंट हमारा ये हो गया। एंड जब हम क्या देखेंगे, उसी पावर को डिफरेंट डिफरेंट लोगों के बीच में या डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में क्या किया जाए, शेयर किया जाए, तो इसी कॉन्सेप्ट को हम क्या कहते हैं, power sharing. It means कि उसको बैलेंस बना करके, जो भी पावर है उसको बैलेंस बना करके डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स, ऑर्गन्स के बीच में क्या किया जाए, शेयर कर दिया जाए। सो, हम अब देखते हैं कि जो power sharing है इनमें कुछ केस को डिस्कस करेंगे, उसके बेसिस पर हम समझ पाएंगे कि जो power sharing होता है इसका किसी भी नेशन के लिए, किसी भी राष्ट्र के लिए क्यों इम्पोर्टेंस होता है। हाँ, तो इसमें हम फर्स्ट जो देखेंगे हमारा होगा केस स्टडी ऑफ belgium. यहाँ पर हम belgium का एक केस लिया गया है और इसके बारे में हम पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि where is situated this country. So I think कि सभी लोग जानते हैं कि जो belgium है ये europe जो हमारा कॉन्टिनेंट है उसका एक क्या है, कंट्री है। europe में एक कंट्री है, छोटा सा कंट्री जिसे हम क्या कहते हैं, belgium कहते हैं। और इसके बाद यहाँ से आपके कभी-कभी कंपटीशन एग्जाम में भी आता है कि जो इसके नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, it means हम कह सकते हैं ऐसे कंट्रीज जो इससे क्या करते हों, बॉर्ड, अपना बॉर्डर शेयर करते हों। इसमें आपको कौन-कौन से मिलेंगे, आपका जैसे फ्रांस हो गया, नीदरलैंड हो गया आपका, जर्मनी हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, ये कैसे कंट्रीज़ हैं? इसके नेबरिंग कंट्री हैं। मीन्स इनका बाउंड्री इनसे क्या होता है? शेयर होता है। हाँ, अब फिर हम आते हैं मेन पॉइंट पर कि जो हमें इस केस में स्टडी करना है, एथनिक कंपोजिशन। यहाँ पर आपको एक वर्ड मिलेगा, क्या है? Ethnic composition. सो फर्स्ट हम ये देखेंगे कि एथनिक कंपोजिशन क्या होता है, क्योंकि हमारे लिए एक न्यू वर्ड लग रहा है एथनिक। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, जो एथनिक है इट मीन्स इसका जो मीनिंग होता है वो होता है जातीय। अब जातीय इसको हम कैसे समझते हैं, तो हम इसमें ये देखेंगे कि जैसे समझने के लिए हम एग्जाम्पल लेते हैं, अपनी कंट्री को हम बेस्ट मानते हैं। तो एथनिक कंपोजिशन कैसे हम समझते हैं, ये होता है लैंग्वेज बेसिस, रीजन या फिर रिलीजन। अब इसमें क्या समझना है, सपोज that हम लैंग्वेज को अगर बेस्ट मानते हैं, इट मीन्स जैसे महाराष्ट्र हो गया, केरला हो गया, नागालैंड हो गया, गुजरात हो गया। तो अगर हम यहाँ पर लैंग्वेज की बात करेंगे तो आपके माइंड में ये चीज़ आएगा कि महाराष्ट्र जो है वहाँ का लोकल लैंग्वेज क्या है, मराठी, गुजरात का गुजराती, केरला का मलयालम। इस तरीके से आप देखेंगे कि जो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स हैं उनका अपना डिफरेंट डिफरेंट क्या है, लोकल लैंग्वेज है। उसी तरीके से हम रिलीजन के बेसिस पर एथनिक कंपोजिशन देखते हैं, रीजन के बेसिस पर हम एथनिक कंपोजिशन देखते हैं, तो इसी को हम क्या कहते हैं, एथनिक कंपोजिशन। तो जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं वो कंपोजिशन हमारा होगा लैंग्वेज बेसिस। जो एथनिक कंपोजिशन हम पढ़ने वाले हैं वो हमारा क्या है, लैंग्वेज बेसिस। सो हम स्टार्ट करते हैं कि what was ethnic composition in Belgium, कि belgium में एथनिक कंपोजिशन क्या है। सो, इसको समझने के लिए हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे, यस, कि मैप क्लियर है, यस। सो जो नॉर्दर्न पार्ट है, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ belgium, जो नॉर्दर्न पार्ट है ये येलो कलर का है एंड सदर्न पार्ट हमारा कैसा है, रेड कलर का दिख रहा है। सो, जो येलो कलर है, northern part of belgium is known as, आप लोग बताएंगे क्या बोलते हैं उसे हम, किस रीजन के नाम से? फ्लेमिश। हाँ, एंड जो सदर्न पार्ट है, जो इस कंट्री का सदर्न पार्ट है, येलो कलर है, वो हमारा क्या होगा? वलोनिया। दैट इज क्लियर कि येलो पार्ट जो है उसे हम कह रहे हैं फ्लेमिश रीजन, एंड जो हमारा रेड है वो हमारा क्या हो गया? Wallonia. Flemish, this is Wallonia. Okay, हाँ, एंड हम अदर्स मीन्स यहाँ पर आप देखेंगे बैंगनी कलर का ईस्टर्न पार्ट में, इस कंट्री के जो ईस्ट साइड में थोड़ा सा पार्ट है वहाँ पर हम देखेंगे अदर्स मीन्स कलर चेंज है। एंड अब हम बात करते हैं पॉपुलेशन की, कि जो हमारा फ्लेमिश है, आप फ्लेमिश में देखेंगे fifty nine percent, fifty nine percent जो है फ्लेमिश रीजन में कौन सा लैंग्वेज ये बोल रहे हैं? डच हो गया। एंड वलोनिया जो है यहाँ पर हम कितने परसेंट देख रहे हैं? फोर्टी परसेंट, और जो किस लैंग्वेज मीन्स फ्रेंच है। एंड जो अदर्स हैं मीन्स जो हम यहाँ बैंगनी कलर की बात की है ईस्टर्न पार्ट में इस कंट्री के, वो क्या हैं? जर्मन स्पीकिंग लोग हैं। इट मीन्स हम शॉर्ट में कह सकते हैं कि जो फ्लेमिश रीजन है वहाँ पर फिफ्टी नाइन परसेंट जो हैं वो डच बोलते हैं, और फिर जो वलोनिया रीजन है वहाँ पर फोर्टी परसेंट पॉपुलेशन है जो क्या बोलते हैं? फ्रेंच बोलते हैं, और जो जर्मन लैंग्वेज वन परसेंट में है जो हमारा ईस्ट पार्ट में है बैंगनी कलर में। हाँ, अब हमारा हो गया ये नेशन लेवल का। अब फिर जस्ट अपोजिट हम देखेंगे, यहाँ पर सेंटर में आपको दिख रहा होगा this is capital of this country. It means बताएंगे आप लोग कमेंट में लिखेंगे कि क्या है belgium का कंट्री और belgium का कैपिटल ब्रसेल्स। हाँ, सो ब्रसेल्स का हम अब एथनिक कंपोजिशन देखते हैं तो यहाँ पर हमें जस्ट अपोजिट मिलेगा, एकदम उल्टा मिलेगा कि ब्रसेल्स में आप देखेंगे जो अस्सी परसेंट पॉपुलेशन है वो किस लैंग्वेज के बोलने वाले लोग हैं? फ्रेंच। एंड ट्वेंटी परसेंट जो लोग कौन सा लैंग्वेज बोल रहे हैं? डच। तो यहाँ पर आपको अपोजिट क्या मिल रहा है?
हाँ, अपोजिट क्या मिल रहा है, देखिए हम कंपेयर करते हैं इनमें। हाँ, तो यहाँ आप देख सकते हैं डच एंड फ्रेंच, तो इसको आप देखिए और क्लियर हो जाएगा आपका कि जो डच स्पीकिंग है वो 59% हैं, मीन्स मेजोरिटी में है। कहाँ पर? ओवरऑल की बात करेंगे तो ये यहाँ पर डच स्पीकिंग जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी में है। और जब हम कैपिटल की बात करेंगे, मीन्स ब्रसेल्स की बात करेंगे, तो यहाँ पर मेजोरिटी में कौन होगा? फ्रेंच बोलने वाले लोग। अब देखिए हम सिचुएशन ये देख रहे हैं कि यहाँ पर जो एथनिक कंपोजिशन है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, it means काफ़ी जटिल है। तो अगर इतना जटिल यहाँ का एथनिक कंपोजिशन हमें दिख रहा है, क्या यहाँ पर स्मूथली गवर्नमेंट रन करना पॉसिबल होगा? आंसर होगा नो। बट यहाँ पर ऐसा कौन सा कॉन्सेप्ट को अडॉप्ट किया गया या किस चीज़ को अपनाया गया जिसके बेसिस पर बाद में जो ये belgium है, ये कंट्री है, ये विश्व स्तर पर, वर्ल्ड लेवल पर एक आइडियल कंट्री के रूप में उभरा। यहाँ तक कि इसके जो राजधानी है, मीन्स ब्रसेल्स है, उसको क्या बनाया गया? europe, जो यूरोपियन <clears throat> आप जीके में देखना कि एक किसी बड़े ग्रुप का कैपिटल बनाया, हेड ऑफिस बनाया गया है। मीन्स यहाँ पर जो ब्रसेल्स है क्या बनाया गया है? हेड ऑफिस बनाया गया है। अब यहाँ पर क्या अडॉप्ट किया गया, किस चीज़ को फॉलो किया गया, तो हम वही देखेंगे कि यहाँ पर जो पावर को शेयर किया गया वो प्रॉपर वे में शेयर किया गया, power sharing कॉन्सेप्ट को अडॉप्ट किया गया। अब यहाँ पर हम जो भी इनके थ्रू एडॉप्शन किया गया, जो भी अकोमोडेशन हुआ, उसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you, have good day.